हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल पर कौन बनेगा करोड़पती 14 के शुकरवार के एपिसोड में विताब बच्चन ने बताया कि उन्हें बिमार पढ़ने पर कोई अफसोस नहीं होता अगर ऐसा उनके ओडियन से टच में आने के वज़ा से हो शुकरवार के एपिसोड में रजच शर्मा के जीतने के बाद कंटेस्टेंट शामभवी बंडल होट सीट पर विराजमान हुई मुंबई के थाने से आई शामभवी एक MNC कंपनी में कॉंटेंट स्पेशलिस्ट है शामभवी ने Medical Industry में अपने काम के बारे में भी बताया जिस पर अमिताब बच्चन ने कहा कि वाइरस चुन कर लोगों पर हमला करता है इस पर शामभवी ने बताया कि अगर कोई वाइरस नहीं भी है तो भी घर में आने के बाद खुद को सैनिटाइज करना जरूरी है शामभवी ने कहा सर मैं बस इतना कहना चाहती हूँ कि आप भी रोजाना तमाम लोगों से मिलते हैं तो ओर्डियंस में अगर कोई इंफेक्टिड है तो आप भी हो सकते हैं इस पर अमिताब बच्चन ने एक पल सोच कर रिपलाई किया कि मैं आपको एक बात बताओं मैं खुद को किस्मत वाला समझूँगा अगर ओडियंस से मिलने की वज़ा से मुझे बिमारी हो जाए मुझे बिमार होने का कोई अफसोस नहीं होगा अगर वो मेरी ओडियंस की वज़ा से हुई है मुझे उनसे मिलने का मौका मिलता है मैं उनसे हाथ मिलाने में कोई अतराज नहीं करता और वे सबसे ज़ादा मैत्वपून है आपको बता देगे मिताब बच्चन को के बीसी की शूटिंग के दोरान कोविड भी हो गया था वे अपने बेटे विशेग बच्चन के साथ काफी वक्त तक नाना बटी अस्पताल में भरती रहे थे अमिताब की सेहत को लेकर उनके करोडो फैंस दुआ कर रहे थे और कुछ ही वक्त में दुआ और दवा दोनों का असर दिखने लगा और अमिताब जल्दी ठीक होकर घर आ गए दोस्तों इस वीडियो में के वल इतना ही ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए झाल में थाईब कर दोस्तों इसे वारे जरी दोस्तों का असर दोस्तों के वे बिल्कुल मत भूलिए